हेलो गुड मॉर्निंग दोस्तों, आपके लिए फिर से आ गया है ssc academy. ssc academy में आपका स्वागत है। आपके लिए बीपीएससी टीचर TRE 3 के लिए science के 1000 सवाल आए हैं, ठीक है। तो आपसे अनुरोध है, यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। आपके लिए मैं 1000 science के प्रमुख क्वेश्चन जो परीक्षा में आने की संभावना है देने का प्रयास कर रहा हूं। चलिए चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। आज का पहला क्वेश्चन है वह देखिए, बोलता है वान डर वाल्स ने समीकरण पीवी बराबर आर टी को सही किया, इसको किस पर लागू करने के लिए। तो फटाफट इसका आंसर देते हैं। वान डर वाल्स ने समय पीवी बराबर आर टी को सही किया, यह होता है, यह क्या होता है, यह वास्तविक गैस के लिए होता है। क्या होता है, यह वास्तविक गैस पर निर्भर करता है। वास्तविक गैस, अ, किसके नियम को लागू नहीं करता है, राउल्ट्स के लॉ को लागू नहीं करता। वास्तविक गैस राउल्ट को, राउल्ट्स लॉ को फॉलो नहीं करता है। वायुमंडल में जो भी गैस उपस्थित है उसको हम क्या बोलते हैं, ये सारी वास्तविक गैस हैं। ठीक है, समझ गए। आगे चलिए फटाफट, बिल्कुल आगे चलते हैं। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, किसी अर्धचालक की चालकता। ठीक है, किसी अर्धचालक की चालकता क्या होती है। तो चालकता क्या है, चालकता का मतलब होता है जिससे विद्युत जो पास करता है, जितनी आसानी से पास करता है उसकी चालकता उतनी ही अच्छी कही जाती है। किसी अर्धचालक की जो चालकता है ताप बढ़ने पर क्या होता है, बढ़ती है। ताप बढ़ने पर क्या होता है, चालकता बढ़ती है। जैसे आप सिलिकॉन देखते हैं, सिलिकॉन क्या है, एक अर्धचालक है। सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सब क्या है, अर्धचालक। कार्बन भी अर्धचालक है। ठीक है, तो ये सब क्या है, अर्धचालक है। अर्धचालक आपका क्या है, आपके सामने क्वेश्चन आएगा, अर्धचालक जो है वह ओम के नियम को लागू नहीं करता। अर्धचालक ओम के नियम का पालन नहीं करता। यहीं पर एक होता है डायोड, क्या होता है, डायोड, यह भी ओम के नियम का पालन नहीं करता है। ठीक है, डायोड ओम के नियम का पालन नहीं करता है, डायोड। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 3 आपका क्या है वह देखिए। क्वेश्चन नंबर 3 बोलता है भारतीय रेलवे में एसी ट्रैक्शन में प्रयोग किया जाने वाला वोल्टेज। इसका मतलब क्या है, भारतीय के रेल है उसमें जो क्या होता है, एसी मतलब अल्टरनेट होता है, अल्टरनेट करंट, या जो उसमें यूज किया जाता है वह कैसा होता है, तो वह होता है 25,000 वोल्ट। कितना होता है, 25,000 वोल्ट का होता है। ठीक है, आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका क्या है वह देखिए। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन बोल रहा किसी बॉडी का जड़त्व आघूर्ण निर्भर करता है। किसी बॉडी का जड़त्व आघूर्ण निर्भर करता है, एक है ऑप्शन है इसके द्रव्यमान पे, इसके द्रव्यमान तथा अर्धव्यास पर, इसके द्रव्यमान तथा अक्ष के चारों द्रव्यमान के वितरण पर। तो इसके द्रव्यमान तथा अक्ष के चारों ओर द्रव्यमान के वितरण पर क्या करता है, पिंड का जड़त्व आघूर्ण निर्भर करता है। ठीक है, अब आपसे पूछा जाता है कि जड़त्व क्या है, तो जड़त्व किसी वस्तु का रिजिडिटी है। ठीक है, वह जब तक उस पर कोई बल नहीं लगा जाए वो अपना स्थान में कोई परिवर्तन नहीं करे, वो हिलेगा डुलेगा नहीं, यही इसका क्या होता है, जड़त्व कहलाता है। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर पाँच आपका क्या है वह देखिए। क्वेश्चन नंबर पाँच बोलता है हवा की आर्द्रता मापने वाला उपकरण का क्या नाम है। तो हवा की आर्द्रता मापने वाला उपकरण देखिए हाइड्रोमीटर है, एक हाइग्रोमीटर। आपको जब भी बोलते हैं आर्द्रता वाला क्वेश्चन आएगा तो ये हाइड्रोमीटर और हाइग्रोमीटर जरूर से जरूर रहेगा। तो इस सवाल को ध्यान से देखिएगा। ठीक है, हाइड्रो है कि हाइग्रो है। हाइग्रो का मतलब होता है आर्द्रता मापना, यहीं पर हाइड्रो का मतलब होगा, इसका मतलब होता है आपेक्षिक घनत्व। क्या होता है, आपेक्षिक, ठीक है, आपेक्षिक घनत्व की बात करेगा तब आप आंसर क्या देंगे, हाइड्रोमीटर। ठीक है, बात समझ गए। अल्टीमीटर से क्या मापते हैं, अल्टीमीटर से ऊंचाई मापते हैं। क्या मापते हैं, ऊंचाई। अल्टीमीटर से मापते हैं। बैरोमीटर से क्या मापते हैं, वायुमंडलीय दाब। ठीक है, तो आपको क्या करना है, कमेंट में बताना है बैरोमीटर के बारे में कि कब बैरोमीटर कब क्या दिखाता है जो आंधी तूफान आता है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन नंबर पे, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। हम आपके लिए एक हज़ार क्वेश्चन का वादा किए हैं, यह आपको परीक्षा से पहले, एग्जाम से पहले हम दे देंगे, इसलिए आप चैनल को लाइक कीजिए, ठीक है, सब्सक्राइब कीजिए। क्वेश्चन नंबर छः पर चलते हैं। मनुष्य द्वारा काटने के दांत का प्रयोग किया जाने वाला दांतों का क्या नाम है। ठीक है, तो मनुष्य में दांत जो होता है वह देखिए इंसीजर होता है, केनाइन होता है, प्रीमोलर होता है, मोलर होता है। ठीक है, देखिए मनुष्य का जो दांत होता है वह आपको ऐसे करके दिखा देते हैं। ठीक है, तो दांत में क्या होता है, देखिए आगे में जो जो आपका दांत होता है, ठीक है, दूगो, तो यह क्या होता है, काटने वाला, यह होता है इंसीजर। यह क्या होता है, इंसीजर होता है। ठीक है, उसके बाद जो आपका चीरने फाड़ने वाला दांत होता है इसको केनाइन बोलते हैं। इसके थोड़ा सा और आगे होता है यह होता है प्रीमोलर, और पीछे जो होता है यह होता है क्या होता है? मोलर या आपका दांत होता है, ठीक है। तो आपको कमेंट में बताना है हमारे दांत का जो है, दांत दो टाइप का, एक होता है क्या होता है, मिल्क टीथ होता है, एक परमानेंट टीथ होता है, ठीक है। तो मिल्क टीथ और परमानेंट टीथ का फॉर्मूला आपको कमेंट में लिख के दिखाना है, ठीक है। चलते हैं आगे, थोड़ा सा आपसे बात करते हैं। तो आपसे क्या बोलता है, ये जो कृतंक दांत होता है टोटल आपका कितना होता है, कृतंक दांत की संख्या कितनी होती है, आठ होती है। केनाइन की संख्या कितनी होती है, चार होती है। ऐसे ही मोलर की संख्या कितनी होती है, आठ, और प्री मोलर की संख्या कितनी होती है, बारह होती है, ठीक है। आपको क्या करना है, बताना है दांत का फॉर्मूला दो टाइप का, एक तो आपका मिल्क टीथ का है, एक परमानेंट टीथ का है, ठीक है। आशा करते हैं आप समझ गए होंगे। तो इस सवाल का आंसर आपका क्या है, काटने वाला दांत, ठीक है। काटने वाला दांत क्या होता है, इंसीजर होता है। क्या होता है, इंसीजर, समझ गए हैं। चलिए दूसरा क्या होता है, चीरने फाड़ने वाला दांत केनाइन होता है। उसके बाद चबाने वाला प्रीमोलर, ये दोनों प्रीमोलर मतलब मोलर से थोड़ा सा पहले रहता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे ध्यान देते हैं। क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर सात बोलता है रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो रतौंधी, रतौंधी का मतलब होता है कि रात के अंधेरे में आपको अच्छी तरह से नहीं दिखता है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, रतौंधी। रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है। तो विटामिन ए के बारे में आपको बता दें, सबसे पहले आप बता दें विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या होता है, रेटिनॉल। क्या होता है, रेटिनॉल। विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है। बी कॉम्प्लेक्स होता है, इसलिए बी का कोई नाम नहीं बोला जाता है। B one, B two, B three complex, B complex होता है। तो आपको कमेंट में बी कॉम्प्लेक्स का पूरा नाम आपको लिख के देना है। विटामिन डी का जो रासायनिक नाम होता है यह होता है कैल्सीफेरॉल। विटामिन ई का रासायनिक नाम होता है यह होता है टेकोफेरॉल। एक होता है विटामिन की, इसका क्या नाम होता है, फिलोक्विनोन होता है, ठीक है। विटामिन ए से रतौंधी हो गया। वैसे विटामिन डी की बात करें, इससे होता है बीमारी का नाम होता है रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया। विटामिन ई से क्या होता है, यह जनन शक्ति में कमी होता है, ठीक है। चलिए ब्यूटी विटामिन किसको बोलते हैं, तो वो आपको विटामिन ई को बोलते हैं। आगे समझ में चलते हैं। विटामिन की बात करते हैं तो फंक क्या था, फंक विटामिन शब्द किसने दिया था, फंक ने दिया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन चलते हैं। दोस्तों आपसे उम्मीद करते हैं इस वीडियो पे 100 लाइक मिल जाए तो हम आपके लिए और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आएंगे, ठीक है। चलिए आप मेरा सपोर्ट कीजिए, हम आपके लिए अच्छे अच्छे काम करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर आठ देखते हैं। भारी पानी हैवी वाटर का आणविक सूत्र, आणविक भार लिखा हुआ, ठीक है, आणविक भार, ठीक है। तो भारी पानी सबसे पहले इसको क्या लिखते हैं, सबसे पहले इसको लिखते हैं डी टू ओ, इसको क्या लिखते हैं? भारी पानी, ठीक है। तो भारी पानी वास्तव में डी टू ओ लिखते हैं, डी टू ओ नाम है ड्यूटेरियम ऑक्साइड। आप याद कर लीजिए, एक क्वेश्चन आपको साथ में आ गया है। हाइड्रोजन के क्या होते हैं आपके पास? तीन समस्थानिक होते हैं, एक होता है वन एच वन, दूसरा क्या होता है वन एच टू होता है, तीसरा क्या होता है वन एच थ्री होता है। यानी कि हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक, यह होता है प्रोटेरियम, यह होता है ड्यूटेरियम, यह होता है ट्राइटियम। तो नॉर्मल वाटर की बात करते हैं, उसमें क्या होता है? उसमें आपका होता है एच टू ओ, जबकि भारी पानी जो होता है यह आपका ड्यूटेरियम होता है, उसके साथ ओ होता है, ठीक है। तो आपको बताना इसका वेट क्या होता है। तो देखिए वेट ऊपर वाला क्या होता है? वेट होता है, ऊपर वाला वजन होता है। तो हाइड्रोजन इसमें क्या है? हाइड्रोजन का वजन इसमें दो है और दो गो जब वाटर आ जाएगा ड्यूटेरियम आ जाएगा, ठीक है, तो इसका वजन कितना हो जाएगा? चार। ऑक्सीजन का वजन कितना होता है? सोलह, ठीक है। परमाणु भार कितना होता है? सोलह। तो सोलह चार क्या हुआ? बीस। इसका वजन कितना हो गया? बीस। भारी पानी का, भारी पानी का क्या होता है? वजन होता है बीस। वेट कितना होता है? बीस होता है। समझ में आ गया? ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या होता है? दृढ़ता गुणांक क्या मापता है? ठीक है, दृढ़ता गुणांक किसी वस्तु क्या मापता है? दृढ़ता मापता है, मतलब रिजिडिटी, कठोर रिजिडिटी जो होता है वो क्या मापता है? दृढ़ता गुणांक मापता है, ठीक है। प्रत्यास्था के लिए होता है प्रत्यास्था गुणांक होता है। यह क्या होता है? इसको बोलते हैं यंग गुणांक। क्या होता है? यंग गुणांक प्रत्यास्था के लिए होता है, ठीक है। चलिए समझ गए, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने क्या आएगा? रोटा मोटर का प्रयोग पाइपों में क्या मापने के लिए किया जाता है? रोटा मोटर का प्रयोग पाइपों में क्या मापने के लिए किया जाता है? तो रोटा मोटर पाइप के अंदर की बात करता है तो यहाँ क्या मापते हैं? विसर्जन। पाइप के अंदर क्या मापते हैं? विसर्जन मापने के लिए किया जाता है, ठीक है। यहीं पर एक आपके सामने पाइप से संबंधित क्वेश्चन आया, बेंचुरी मीटर। क्या आएगा आपके सामने? कैसा क्वेश्चन आएगा? बेंचुरी मीटर, ठीक है, बेंटूरी मीटर, ठीक है। तो बेंटूरी मीटर क्या होता है? कि पाइप के अंदर द्रव का प्रवाह मापता है, नली में द्रव का प्रवाह की दर को ज्ञात करता है, उसको कहते हैं वेंचुरी मीटर। आप याद कर लीजिए, क्वेश्चन छपने की संभावना है, ठीक है। चलिए समझ गए हैं, इस सवाल का ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। चलिए ऑप्शन अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिए, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका क्या है वह देखिए, ठीक है। बोलता है सूक्ष्म जीवाणुओं युक्त पदार्थ का शीतीकरण एक प्रक्रिया है, ठीक है। यह कौन सी प्रक्रिया है?
ठीक है, तो इसका क्या होता है, जीवाणु का नाश, जीवाणु को विकास की गति घटाना, जीवाणु को निष्क्रिय करना, जीवाणु को जीव द्रव का संकुचन। तो यह जो होता है जीवाणु का शीतकरण होता है, जीवाणु को क्या करते हैं हम, निष्क्रिय कर देते हैं। क्या करते हैं, जीवाणु को निष्क्रिय करते हैं। जैसे आप क्या करते हैं, फ्रिज में किसी वस्तु को रखते हैं गर्मी में खराब होने से बचने के लिए, उस स्थिति में क्या होता है, जीवाणु से बचाने के शीतगृह का उपयोग करते हैं। ठीक है, वहाँ पर तापमान कितना होता है, जैसे कोल्ड स्टोरेज की बात करते हैं, वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर तापमान होता है दस डिग्री सी से लेकर उसके बाद अट्ठारह डिग्री सी तक। कितना होता है, अठारह डिग्री सी तक तापमान पर रखा जाता है। ठीक है, बात समझ में आ गया। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपका क्या है वह देखिए। अगला क्वेश्चन नंबर आ गया बारह। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए क्या बोल रहा है, पौधों प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। पौधे प्रकाश को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित वह प्रक्रिया क्या, क्या कहलाती है? यह प्रक्रिया क्या कहलाती है, प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण क्या है, रस क्या होता है, प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। तो प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या क्या जरूरी होता है, यह होता है वाटर जरूरी होता है, नहीं जल जरूरी होता है, फिर क्या जरूरी होता है, सी ओ टू जरूरी होता है, सी ओ टू जरूरी होता है, और सनलाइट जरूरी होता है। क्या होता है, सनलाइट, ठीक है, सनलाइट जरूरत होता है और क्लोरोफिल जरूरी होता है। ठीक है, तो आपसे कभी कभी पूछा जाता है कि प्रकाश संश्लेषण का जो उत्पाद होता है वह क्या होता है, ग्लूकोज होता है। क्या होता है, ग्लूकोज। सह उत्पाद में क्या होता है आपका, ऑक्सीजन होता है। ठीक है, सह उत्पाद में आपका क्या होता है, ऑक्सीजन होता है। ठीक है, समझ गए। क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेरह आप देखती है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, ध्वनि तरंगे क्या है। तो ध्वनि तरंगे देखिए लंबवत है, तिरछी है, आंशिक लंबवत, आंशिक तिर्यक। ठीक है, तो ध्वनि तरंग क्या होता है, आंशिक लंबवत आंशिक तिर्यक होता है। ध्वनि तरंग क्या होता है, आंशिक लंबवत आंशिक तिर्यक होती है। ठीक है, तो लंबवत तिर्यक की बात किया तो आंशिक लंबवत, लेकिन ध्वनि तरंग की जब अनुप्रस्थ अनुदैर्ध्य की बात किया, ध्वनि तरंग क्या होता है, अनुदैर्ध्य होता है। कैसा होता है, अनुदैर्ध्य। क्या होता है, ध्वनि तरंग कैसा होता है, अनुदैर्ध्य होता है। ठीक है, अनुदैर्ध्य। ठीक है, बात आ गया समझ में, ध्वनि तरंग कैसा होता है, अनुदैर्ध्य। ध्वनि के बारे में कुछ और भी बात हम लोग कर लेते हैं। ध्वनि देखिए क्या होता है, ध्वनि की जो आवृत्ति होती है, आवृत्ति का ऐसे मात्रक क्या होता है, एच जेड होता है। ठीक है, आवृत्ति का ऐसा मात्रक एच जेड। तो हम लोग जो मानव ध्वनि सुन सकते हैं वह बीस एच जेड से बीस हजार एच जेड के बीच हम ध्वनि को सुन सकते हैं। ठीक है, ध्वनि का चाल विभिन्न विभिन्न वस्तुओं में अलग अलग होता है। जैसे कि ठोस, द्रव, गैस की बात करें तो ठोस में सबसे ज़्यादा होता है, द्रव में उससे कम और गैस में उससे भी कम होता है। ठीक है, बात समझ गए हैं, ठीक है। ध्वनि पर दाब का प्रभाव नहीं पड़ता, ताप का प्रभाव पड़ता है, दाब का प्रभाव ध्वनि पर नहीं पड़ता। ये बात आप ध्यान रखें, ध्वनि के चाल पर दाब का प्रभाव नहीं पड़ता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर है क्वेश्चन नंबर चौदह, देखिए बोलता है मानव शरीर में, क्या बोलता है, मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या होती है। तो मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, छियालीस होती है। मानव शरीर में क्रोमोसोम की संख्या छियालीस होती है। तो छियालीस क्या होता है, और मानव शरीर में, ठीक है, जैसे क्या बोलेगा आपका स्पर्म हो गया, ओवम हो गया, इसमें क्रोमोसोम की संख्या कितनी होती है, ये ट्वेंटी थ्री होती है, ठीक है, ट्वेंटी थ्री पेयर्स होती है, ट्वेंटी थ्री ये होती है, आधा होता है, ठीक है। आंशिक क्या बोलते हैं, अर्धसूत्री विभाजन उसमें होता है, ठीक है। चलिए क्या हो गया, इसका सवाल का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल नंबर पंद्रह देखिए क्या होता है, निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पेट के जीवाणुओं को नष्ट करता है। निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पेट के जीवाणुओं को नष्ट करता है। तो पेट में जो जीवाणु होता है, पेट में आपका जो अम्ल होता है वह क्या होता है, एच सी एल। पेट में जो अम्ल होता है उसका क्या नाम होता है, एच सी एल, ठीक है, उसका नाम होता है एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। क्या होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। आपका क्वेश्चन का आंसर हो गया हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, ठीक है। अब आपको बता दें आपके पेट में, स्टोमक में, ठीक है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा पेप्सिन यह क्या करता है, प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है, ठीक है, प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है हाइड्रोक्लोरिक। वही जो आपके पेट में जो रस टाइप का निकलता है उसको हम क्या बोलते हैं, गैस्ट्रिक जूस। क्या बोलते हैं, गैस्ट्रिक जूस, ठीक है, यह आपके पेट में होता है। बात समझ गए। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन बोलते हैं। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब कर लें, अपने दोस्तों में शेयर करें, ठीक है, और आप लाइक करें, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेशन देता है, ठीक है। स्वतंत्र रूप से गिरने वाली वस्तु में, स्वतंत्र रूप से जब कोई वस्तु गिरती है उसमें क्या होता है, समान त्वरण होता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये आपका पृथ्वी है, ऊपर से कुछ गिराएंगे तो इसी को बोलते हैं स्वतंत्र फ्री फॉलिंग। तो पृथ्वी अपनी ओर किसी वस्तु को आकर्षित करता है तो वह जो त्वरण होता है जी होता है, जी बराबर क्या होता है, यह होता है nine point eight metre per second square, ठीक है, nine point eight metre per second square होता है, ठीक है। तो समान त्वरण से गिरेगा। बात समझ में आ गया, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे त्वरण की बात करता है, त्वरण क्या होता है, तो किसी वस्तु के वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। इसका ऐसा ही मात्रक क्या होता है? मीटर पर सेकंड स्क्वायर त्वरण का होता है, ठीक है। विस्थापन की दर को हम क्या कहते हैं? वेग कहते हैं, और वेग में परिवर्तन की दर को त्वरण कहते हैं। यह दोनों क्या है? सदिश राशि है, ठीक है। वेग भी सदिश राशि है, बल भी सदिश राशि है और विस्थापन भी सदिश राशि है, ठीक है। त्वरण भी आपका सदिश राशि है। बात समझ गए हैं? चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर देखते हैं सत्रह। बोलता है नाड़ी गति द्वारा डॉक्टर क्या ज्ञात करते हैं? नाड़ी गति आपका जो हाथ होता है, हाथ छू के डॉक्टर क्या करता है? आपका चेक करता है, तो वो उसको क्या पता लगता है? तो डॉक्टर को हृदय की धड़कन के बारे में उसको पता लगता है, मतलब नाड़ी छू के वो पता करता है कि हृदय का धड़कन सही चल रहा नहीं चल रहा, ठीक है। तो आपसे कभी कभी पूछा जाता है एक मिनट में, एक मिनट में आपका हृदय कितना धड़कता है? तो सेवेंटी टू बार धड़कता है, ठीक है, सेवेंटी टू। जबकि आप बच्चा रहते हैं, बहुत बेबी रहते हैं भ्रूण अवस्था में, ठीक है, तो कितना बार धड़कता है? एक सौ पचास बार धड़कता है, ठीक है। हृदय की जो धड़कन होता है, ठीक है, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने वाला आपके बॉडी में हार्मोन होता है, यह होता है थायरोक्सिन और एड्रेनलिन। थायरोक्सिन और एड्रेनलिन। एड्रेनलिन को कभी कभी हम क्या बोलते हैं? लड़ो उरो हार्मोन। लड़ो उरो क्वेश्चन आएगा, लड़ो उरो हार्मोन किसको बोलते हैं? क्या बोलना है? एड्रेनलिन लड़ो उरो हार्मोन होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर जो आपका है वह क्या है? क्वेश्चन नंबर अट्ठारह। क्वेश्चन नंबर अठारह बोलता है एक्स किरण पार नहीं कर सकती। एक्स किरण, ठीक है, एक्स किरण किसको पार नहीं कर सकती? एक्सरे, एक्सरे मानव अस्थि को पार नहीं करते। क्यों? आपने देखा है एक्सरे, जैसे आपका हड्डी टूट जाता है तो उसको एक्सरे करवा के लाते हैं, तो अगर उसको पार करते तो उसका इमेज कैसे लेता, ठीक है। तो एक्सरे अस्थि को पार नहीं कर सकता। एक्सरे का खोज किसने किया? तो एक्सरे का खोज किया है रोंटजन। क्या एक्सरे का खोज किसने किया? रोंटजन ने किया था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस क्या है? किस रोग के प्रतिरोध, क्वेश्चन है किस रोग के प्रतिरोध के बीसीजी का टीका दिया जाता है, ठीक है। देखिए पोलियो है, राज्यक्षमा टीबी है, हेपेटाइटिस ए है, खसरा ए है। तो बीसीजी का टीका किसके लिए दिया जाता है? टीबी के लिए जाता है। टीबी, टीबी का फुल फॉर्म क्या होता है? ट्यूबरक्लोसिस। ये टीबी किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है। ट्यूबर, ट्यूबरक्लोसिस किससे होता है? बैक्टीरिया। तो आपको बता दें टीबी को हम रजरोग भी कहते हैं। टीबी को क्या बोलते हैं? रजरोग भी कहा जाता है, ठीक है। अब आपको एक बात बता दें, एक क्वेश्चन आपके सामने आएगा डीपीटी, क्या आएगा?
पी टी, ठीक है। तो डिप्थीरिया, डी फॉर होता है डिप्थीरिया, पी से होता है पर्टुसिस, टी से होता है ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, ट्यूबरक्लोसिस, डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस, ठीक है, डिप्थीरिया, काली खांसी और टिटनेस, टिटनेस, डीपीटी का टीका बच्चों को दिया जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका जो है वह है बीस, वह क्या होता है वह देखिए। क्वेश्चन रेडियोधर्मिता का खोज किसने किया? रेडियोधर्मिता का खोज किसने किया? तो रेडियोधर्मिता का खोज किसने किया? तो हेनरी बेक्यूरेल ने किया, रेडियोधर्मिता का खोज किया, ठीक है। एक आपके पास नाम आ रहा है एल्बर्ट आइंस्टीन। तो एल्बर्ट आइंस्टीन क्या किया? सापेक्षता का सिद्धांत एल्बर्ट आइंस्टीन ने खोज किया था, दिया था, ठीक है। एल्बर्ट आइंस्टीन प्रकाश का विद्युत प्रवाह का सिद्धांत किसने दिया था? एल्बर्ट आइंस्टीन। एक आपको समीकरण आएगा ई बराबर एम सी स्क्वायर, क्या आएगा? ई बराबर एम सी स्क्वायर, यह भी किसने दिया था? अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन आपका क्या है? अगला क्वेश्चन है नाइट्रोजन साइकिल में भाग नहीं लेता है, ठीक है। तो नाइट्रोजन साइकिल का मतलब होता है नाइट्रोजन का स्थिरीकरण, ठीक है। तो देखिए जिसमें जिसमें नाइट्रोजन होगा तो देखिए ई होगा, यानी कि सी नंबर होगा और डी नंबर होगा। अब बच गया सी ओ टू और बैक्टीरिया। तो बैक्टीरिया भी क्या करता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण में भाग लेता है। यानी कि आपने सुना होगा जो भी दलहनी पौधा होता है, फलियां पौधा, उसके जड़ों में एक बैक्टीरिया होता है, ठीक है, राइजोबियम नामक का बैक्टीरिया, वह करता है नाइट्रेट को नाइट्रोजन में, ठीक है, यह कन्वर्ट करता है, यानी नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करता है, बैक्टीरिया करता है। तो सी ओ टू क्या करता है? भाग, इसने नहीं वाला बात पूछा, ठीक है, ध्यान दीजिए। तो नहीं कौन करता है? सी ओ टू, इस सवाल का आंसर हो गया, ठीक है। बात आ गई समझ में, चलते आगे। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया आप चैनल को ज़रूर से ज़रूर क्या करें, सब्सक्राइब कर लें। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आपको हर रोज़ ऐसा ही वीडियो मिलेगा, ठीक है। देखिए क्या है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, अक्रिय गैस के बाह्यतम सेल में इलेक्ट्रॉन की संख्या होती है, ठीक है। अक्रिय गैस, अक्रिय गैस क्या होता है? सबसे पहले अक्रिय गैस आपका जो क्या होता है, आवर्त सारणी में होता है, उसमें फॉर्मूला होता है हीना आके जाना रे। क्या होता है? हीना आके, ही का मतलब होता है हीलियम, ना का मतलब होता है नियोन, आ का मतलब आर्गन, आ के का मतलब क्रिप्टॉन, और आके जाना, जाना जे का मतलब जेनॉन होता है, आर ए का मतलब रेडॉन होता है। ये सभी क्या होता है आपका अक्रिय गैस होते हैं। इसके बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? तो बाह्यतम कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। इसका ग्रुप क्या होता है? अठारहवां ग्रुप होता है, या इसे शून्य ग्रुप भी कहा जाता है, ठीक है। समझ गए हैं? चलिए आगे चलते हैं।
ठीक है, आपको कभी कभी एक क्वेश्चन आएगा, आ, सभी अक्रिय गैस में क्या होता है, आठ रहते हैं, लेकिन हीलियम के बेचारा का हीलियम में टू रहता है, क्योंकि उसको तो दो से ज़्यादा है ही नहीं, तो आठ कैसे पूरा पाएगा बेचारा को, कितने रहता है, दो ही इलेक्ट्रॉन रहते हैं। चलिए आगे चलते हैं। तो इस सवाल का आंसर क्या आपका हो गया, इस सवाल का आंसर जो आपका हुआ था वह ऑप्शन नंबर सी हुआ था। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री पर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री क्या है, बोलता है मेंडलीफ के अनुसार तत्वों का गुण आवर्ती फलन होता है। मेंडलीफ ने अपना आवर्त सारणी दिया, यह क्या दिया, आवर्त सारणी दिया। मेंडलीफ ने जब आवर्त सारणी बनाया था तो उसने क्या होता, उनका स्टेटमेंट था कि परमाणु भार के कारण क्या होता है, परमाणु भार। यहीं पर मेंडलीफ के जगह पे आपको पूछा जाता, मेंडलीफ के जगह पे वो बात करता मोसले का, किसका बात करता, मोसले का। तो मोसले क्या दिए थे, परमाणु संख्या। परमाणु संख्या कौन दिए थे, मोसले। कौन, मोसले। ठीक है, मोसले कौन दिए थे, परमाणु संख्या। ठीक है, परमाणु संख्या के आधार पर मोसले ने दिया था। तो ये सवाल का आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर है चौबीस। बोलता है निम्नलिखित में से किसके कारण दूध का रंग सफ़ेद होता है। ठीक है, दूध का रंग सफ़ेद जो होता है यह होता है कैसीन के कारण। किसके कारण होता है, कैसीन। कैसीन एक प्रोटीन होता है। अगर बोलेगा दूध का रंग थोड़ा सा पीला होता है, यह होता है कैरोटीन के कारण। किसके कारण होता है, कैरोटीन के कारण होता है। बात समझ में आ गया। चलिए आगे चलते हैं। आगे इस सवाल क्वेश्चन नंबर पच्चीस। क्वेश्चन नंबर क्या है, क्वेश्चन नंबर पच्चीस क्या होता है यह देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस जो आपका है वह आपका है निम्नलिखित में से कौन से युग्म ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों है। ठीक है, तो ऑक्सीकारक और अवकारक, पहले आप जान लीजिए कि ऑक्सीकारक क्या होता है। तो ऑक्सीकारक जिस पदार्थ का अवकरण होता है, अर्थात जो पदार्थ, ठीक है, यानी कि जो पदार्थ क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करेगा। ठीक है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करने वाला क्या होता है, यह होता है आपका ऑक्सीकारक। ठीक है, वही जो इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा वह क्या होगा, अवकारक। ठीक है, तो अब इलेक्ट्रॉन को त्याग जो करता है वह अवकारक होता है। ठीक है, तो ऑक्सीकारक और अवकारक। ठीक है, देखिए जैसे कि आपने जैसे सोडियम की बात करते हैं, सोडियम की परमाणु संख्या कितना होता है, ग्यारह होता है। तो ग्यारह में होता है तो यह क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन का त्याग करेगा। त्याग करेगा तो यह क्या होगा, अवकारक होगा। वैसे पोटेशियम, पोटेशियम में कितना होता है, उन्नीस होता है। पोटेशियम कितना होता है, उन्नीस होता है। ठीक है, तो उन्नीस में क्या करेगा, यह क्या करेगा, ग्रहण करेगा। ठीक है, यह क्या करेगा, ग्रहण करेगा, ठीक है। तो इसने क्या पूछा, इस युग में ऑक्सीकारक एवं अवकारक दोनों है, ठीक है। ऑक्सीकारक और अवकारक कहने का मतलब क्या होगा आपका, एक इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने वाला होना चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन क्या करने वाला होना चाहिए, त्याग करने वाला होना चाहिए। तो, तो इसमें क्या होता है, यह त्याग करेगा, ठीक है, और यह क्या करेगा, ग्रहण करेगा, ठीक है। तब क्या पुराएगा, अपना बाह्यतम कक्षा के पूरा कर पाएगा, ठीक है। तो इसमें कितना होता है, दो आठ और आठ एक, तो यह भी क्या करेगा आपका, यह भी एक है, एक यह भी त्याग करेगा, तो यह इसका आंसर नहीं हुआ। जैसे इसमें एक क्या किया, यह भी त्याग करेगा, यह भी त्याग करेगा, तो इस सवाल का आंसर क्या होता है, बी ए, मतलब बी ऑप्शन में बी ए और सल्फर, ठीक है, बी ए और सल्फर होता है, ठीक है। इस सवाल का आंसर होगा बी। तो आपका ये आंसर हो गया बी। तो दोस्तों आज का ये 25 क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। Thanks for watching. कृपया अपने दोस्तों में क्या करें, शेयर करें और चैनल को लाइक कर दें, लाइक बटन दबा दें, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ऐसा ही वीडियो आपको मिलता रहेगा, ठीक है। Thank you, thank you आप लोग को। Bye bye, have a nice day, ठीक है।